नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट चैनल में आप सभी प्यारे दोस्तों का मैं दिल से स्वागत करता हूं। आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में हम बात करेंगे आने वाले नेक्स्ट मंडे पे Brightcom ग्रुप के साथ इंडियन स्टॉक मार्केट में कौन सी डायरेक्शन में ट्रेडिंग हो सकता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर लेना चाहता हूँ, यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना। बात करते हैं यूएस स्टॉक मार्केट की सबसे बड़ी बैड न्यूज़ के बारे में। पिछले ट्रेडिंग सेशन में यूएस स्टॉक मार्केट दोस्तों पूरी तरह से क्रैश हो चुका है और उसका सीधा इम्पैक्ट अब आने वाले मंडे पे हमारे इंडियन स्टॉक मार्केट में पड़ सकता है। इंडियन स्टॉक मार्केट पूरी तरह से गैप डाउन के साथ ओपन हो सकता है और साथ ही सबसे ज़्यादा गिरावट होती है तो IT sector में ही होती है। तो IT sector यदि क्रैश होता है तो मंडे पे Brightcom ग्रुप में लोअर सर्किट लग सकती है। तो ऐसे में यदि आप क्वार्टर वन के रिजल्ट के बाद Brightcom ग्रुप में एंट्री करना चाहते हैं तो दोस्तों 40 के लेवल को जैसे ही डाउन जाए उसके बाद ही आप सोचना। अभी 44 चल रहा है तो उस हिसाब से अभी के हिसाब से 45 चल रहा है बीएसई पे। एक दो अपर सर्किट यहाँ लग सकती है, इसीलिए एंट्री करने में कोई जल्दबाजी ना करे। और जैसे ही दोस्तों पूरी तरह से ग्लोबली मार्केट अप साइड पूरी तरह से ना हो जाए उसके बाद ही एंट्री करना है, क्योंकि क्वार्टर वन के अच्छा रिजल्ट के बाद यदि पूरा IT index गिरता है तो उसके साथ Brightcom ग्रुप भी गिर सकता है। तो ऐसे में Brightcom ग्रुप में अभी एंट्री करने का कुछ वेट हमें ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि जिस तरह की नैस्डैक 3.9 परसेंटेज के हिसाब से क्लोजिंग हुआ है, डाउ जोन्स में भी बहुत बड़ी गिरावट पिछले ट्रेडिंग सेशन में यूएस स्टॉक मार्केट में दिख रही है। देखते हैं आने वाले मंडे पे क्या होता है और आगे की स्ट्रेटेजी हम हमारी चैनल पे आपको देते रहेंगे। Thank you so much. जय हिंद।